nagpur में बुधवार की दोपहर तीन बजे के करीब मौसम का मिजाज बदलने लगा। आसमान में काले बादल छा गए। दोपहर में ही अंधेरा छाने लगा। अपराह्न चार बजे से हल्की बारिश शुरू हुई, लेकिन घंटे भर बाद तेज हवाएं चलने लगी। बिजली की कड़कड़ाहट के साथ जोरदार बारिश ने दस्तक दी। लगभग 45 मिनट की बारिश के बाद मौसम ठंडक घुल गई। जिले में बारिश होने की खबर है। मौसम विभाग के अनुसार आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल में तैयार हुए साइक्लोनिक सर्कुलेशन की वजह से मौसम में बदलाव देखा जा रहा है। वहीं अरब सागर में कम दबाव का क्षेत्र भी तैयार हुआ। उत्तर महाराष्ट्र से दक्षिण गुजरात, विदर्भ और उत्तर मध्य महाराष्ट्र में कम दबाव का क्षेत्र वर्तमान में सक्रिय है। दो दिन बाद बंगाल की खाड़ी में भी कम दबाव के आसार बन रहे हैं। परिणाम स्वरूप मानसून की वापसी के बीच मध्य भारत में अच्छी बारिश हो सकती है। आगामी दो दिनों तक nagpur व आसपास इसी प्रकार की स्थिति बने रहने के आसार है। मानसून की वापसी की रेखा वर्तमान में फैजाबाद, फतेहपुर, नौगांव, रतलाम, पोरबंदर तक पहुंच चुकी है। सप्ताह भर में महाराष्ट्र से भी मानसून की वापसी की शुरुआत हो सकती है। nagpur में बुधवार की दोपहर में हुई बारिश से सुबह की उमस खत्म हो गई। शाम तक वातावरण ठंडा हो गया। हल्की ठंड की अनुभूति होने लगी। हालांकि अधिकतम तापमान शून्य दशमलव छह डिग्री की गिरावट के साथ बत्तीस दशमलव सात डिग्री सेल्सियस पर जा पहुंचा। शाम को आर्द्रता बारिश की वजह से अट्ठानवे फीसदी पर पहुंच गई। INBCN NEWS के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।